नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। 9 दिसंबर 2018 जननायक जनता पार्टी की स्थापना हुई। Jannayak Janta party Indian national Lok Dal से अलग हो गई। पारिवारिक कलह के चलते ये रिश्ता बिगड़ता हुआ नजर आया, लेकिन एक बार फिर से संकेत मिलते हुए नजर आ रहे हैं कि जननायक जनता पार्टी और इंडियन national लोकदल का गठबंधन होने वाला है, परिवार एक होने वाला है। ये बात हम नहीं बल्कि खुद Ajay chautala कहते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल Ajay chautala का हाल ही में यमुनानगर में एक बयान सामने आया है। उन्होंने बयान में कहा है कि हमने पार्टी नहीं छोड़ी थी, हमने कभी भी इनेलो को नहीं छोड़ा, बल्कि हमें पार्टी से निष्कासित किया गया था। आ, मेरे बेटे dushyant chautala और दिग्विजय को तो नोटिस देकर यहाँ पर निष्कासित किया गया, लेकिन मुझे बिना नोटिस दिए हुए निष्कासित किया गया था। लेकिन Ajay chautala का बयान सामने आया है कि अगर ओम प्रकाश चौटाला दोबारा विचार करें, दोबारा सोचें, तो वो गठबंधन करने के लिए तैयार हैं। वो कहते हुए नजर आते हैं कि OP Chautala अगर हमें आज बुलाएं या कल बुलाएं, जब भी बुलाएं हम चले जाएंगे, हम हमेशा साथ रहेंगे। Ajay chautala के जरिए संकेत दिए जा रहे हैं। Ajay chautala ने ये तक भी कहा है कि जब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी किसी राज्य में साथ चुनाव लड़ती हैं, फिर उसी दूसरे राज्य में वो अलग होकर चुनाव लड़ती हुई नजर आती हैं। जैसे कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी का गठबंधन दिल्ली में देखने को मिला लोकसभा चुनाव के मद्देनजर, लेकिन पंजाब में ये गठबंधन नहीं था। ये उदाहरण Ajay chautala ने दिया। इसके साथ आपको ये बता दें कि जहां Ajay chautala संकेत दे रहे हैं कि अगर OP Chautala यहां पर बुलाते हैं तो वो गठबंधन करने के लिए तैयार हैं, तो वहीं कुछ वक्त पहले ओम प्रकाश चौटाला का भी बयान सामने आया था, जब उन्होंने ये कहा था कि कुछ लोग गुमराह होकर सत्ता के लालच में इनेलो पार्टी से अलग होकर चले गए थे, उनसे हमारा कोई बैर नहीं है। यदि वे अपने परिवार में वापस लौटते हैं तो साथ मिलकर हम अपना सपना पूरा करते हुए नजर आएंगे, हम देवीलाल के सपने को साकार करने में कामयाब होंगे। ये बात ओम प्रकाश चौटाला के जरिए कही गई थी और अब Ajay chautala के जरिए कही जा रही है कि वो एक बार फिर से साथ आना चाहते हैं। अब देखना होगा कि क्या ये गठबंधन होता हुआ नजर आएगा या फिर नहीं।